Story with Arun सुन रहे सभी श्रोता सबका बहुत बहुत स्वागत। आदरणीय श्रोता नमस्कार। आप लोग सुन रहे हैं यूट्यूब का Story With Arun चैनल और मैं हूं आप सभी का हर पल का आरजे दोस्त Arun Giri. उपस्थित हूं एक बार फिर से सस्पेंस, थ्रिलर और मिस्ट्री से भरपूर एक बहुत ही दिलचस्प नॉवेल के साथ। आज से जिस उपन्यास का हम लोग वाचन कर रहे हैं उस उपन्यास का नाम है Hatyakand. एक बहुत ही सनसनीखेज और रोमांचक रहस्य से भरी हुई ये कहानी आप लोगों को शुरू से लेकर अंत तक बांधी रहेगी। एक ऐसी murder mystery story जो इससे पहले आप लोग कभी नहीं सुने होंगे। दिल और दिमाग को झकझोर कर रख देने वाली सस्पेंस, थ्रिलर और मिस्ट्री से भरपूर एक बहुत ही ज़बरदस्त उपन्यास है Hatyakand. आज से इसी उपन्यास को आप लोग मेरे इस चैनल पर सुनेंगे धारावाहिक रूप में। जो भी फ्रेंड्स अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि उपन्यास की कथानक और हमारी प्रस्तुति आप लोगों को कैसी लगी। तो चलिए फ्रेंड्स, अब ज़्यादा देर नहीं करते और Story With Arun पर आप लोगों को मैं सुना रहा हूँ रहस्य और रोमांच से भरा एक बहुत ही सनसनीखेज सस्पेंस, थ्रिलर और मिस्ट्री से भरपूर एक ज़बरदस्त murder mystery novel जिसका नाम है Hatyakand. सुनिए इसी नॉवेल की पहली एवं इसकी प्रीमियर एपिसोड आरजे Arun के साथ। 12 दिसंबर हम पति पत्नी के लिए ये दिन वर्ष के शेष तीन सौ चौंसठ दिन से बिल्कुल ही अलग और सर्वाधिक महत्वपूर्ण दिन है, क्योंकि इसी पवित्र दिन हम दाम्पत्य सूत्र बंधन में बंधे हैं। अपने इस महान पूर्व को सिर्फ हम दोनों पूरी शक्तिशाली और सादगी के साथ मनाया करते हैं। इसलिए प्रत्येक वर्ष के 12 दिसंबर को मेरठ से कहीं बाहर दूर किसी हिल स्टेशन, महानगर या ऐतिहासिक महत्व के स्थान पर निकल जाते हैं। इससे हमारा एंजॉय तो होता ही है, साथ ही नई नई चीज़ें देखने, विभिन्न किस्म के लोगों से मिलने आदि से ऐसी जानकारियाँ भी मिल जाती है जिसने मुझे अपने पाठकों के लिए दिलचस्प और नए नए कथानक तैयार करने में मदद मिलती है।
ऐसे ही एक कथानक मुझे इस बार जिंदलपुरम से मिला। जी हाँ, जिंदलपुरम एक औद्योगिक नगर। इस बार हमने अपना मैरिज डे इसी औद्योगिक नगर में गुजारने का निश्चय किया था। इस नगर में जो कथानक मुझे मिला, इस बार sadhe 3 ghante के नाम से उसी को कलमबद्ध कर रहा हूँ। जिंदलपुरम पहुँचने पर हमने वहाँ के सबसे अच्छे होटल एंजॉय में एक कमरा लिया। थोड़ी देर आराम और स्नान आदि करके घूमने निकल गए। ये नगर सिर्फ एक व्यक्ति ने बसाया था। जी हाँ, केवल एक ही व्यक्ति ने अपनी अक्ल, लगन, परिश्रम और योग्यता से। उस व्यक्ति का नाम था हरिकेश बहादुर जिंदल। प्रसिद्ध था कि हरिकेश बहादुर का जन्म एक गरीब दंपति की झोपड़ी में हुआ था। वो अपने माता-पिता की प्रथम संतान थे। उनके बाद उनके 3 छोटे भाई और 2 बहनें भी इस दुनिया में आ गई। एक दुर्घटना में पिता अपाहिज हो गए तो गृहस्थी का सारा भार हरिकेश बहादुर पर आ पड़ा। उस वक्त हरिकेश बहादुर की उम्र केवल 16 साल की थी, जब गृहस्थी चलाने के लिए एक लॉटरी का पता लेकर अपनी झोपड़ी के बाहर बैठा। 60 साल की आयु तक पहुंचते पहुंचते वो कागज बनाने वाली एक मिल का मालिक बन गया। अब व्यापारी में उसके छोटे भाई भी उसके साथ थे। देखते ही देखते वे एक के बाद दूसरी मिल की स्थापना करते चले गए। 90 साल की आयु में हरकेश बहादुर की मृत्यु हो गई, परंतु अपने पीछे वे एक भरा पूरा परिवार, पत्नी और बच्चे को छोड़ गए थे। साथ ही छोड़ गए थे खूब फैला हुआ बिजनेस, जिसे उनके भाइयों और पुत्रों ने मिलकर संभाला ही नहीं बल्कि बढ़ाते ही चले गए। हरकेश बहादुर के बाद से 4 पीढ़ियां बदल गई। आज पूरा जिंदलपुरम बस गया है। नगर में जिंदल परिवार की सगर फैक्ट्री, डिस्ट्री, कपड़ा मिल, कागज मिल, रबर फैक्ट्रियां आदि लगभग हर वस्तु का उत्पादन करने की फैक्ट्री है। नगर के लोग जिंदल परिवार के प्रत्येक सदस्य को पूजनीय मानते हैं। हर एक के दिल में उनके लिए असीमित श्रद्धा एवं सम्मान है। ये वाक्य जिंदल परिवार में केवल 3 ही प्राणी हैं। सबसे बड़े गजेंद्र बहादुर जिंदल, उनका युवा पुत्र अनूप जिंदल और उसकी पत्नी विभा जिंदल।
आप लोग यानी मेरे पाठक सोच रहे होंगे कि मैं व्यर्थ ही जिंदल परिवार का इसलिए लिखकर आप लोगों को बोर क्यों कर रहा हूँ, लेकिन नहीं, मैं ऐसी एक भी पंक्ति लिखना पसंद नहीं करता जिसका मेरे मूल कथानक से संबंध ना हो। मैं तो कभी स्वप्न में भी नहीं सोच सकता था कि वहाँ मेरी मुलाकात विभा से हो जाएगी। जी हाँ, उस विभा से जिसका ख्याल आते ही मैं बेचैन सा हो उठता हूँ। जुबा पर नाम आते ही दिल बेकाबू होकर धड़कने लगता है। मेरे अतीत का एक टुकड़ा रह रह कर आंखों के सामने चकराने लगता है। विभा से मुलाकात होने के बाद जो कुछ हुआ वो एकदम अप्रत्याशित, दर्दनाक, सनसनीखेज और अत्यंत ही रहस्यमय था। मेरे अब तक लिखे गए हर जासूसी उपन्यास से कहीं ज़्यादा रहस्यमय। शायद इसलिए मैंने उस सब को एक कथानक के रूप में अपने पाठकों और श्रोताओं के सामने रखने का निश्चय कर लिया। हालांकि मैं जानता हूं कि मेरे इस कृत्य को विभा बदतमीजी और जलालत ही कहेगी। मेरे दिल की धड़कन मुझसे नाराज भी हो सकती है, परंतु अंजाम चाहे जो हो, एक सच्चा कलाकार होने के नाते वो सारा किस्सा sadhe 3 घंटे में लिख रहा हूँ। लगता है कि मैं बहक रहा हूँ, भावनाओं में बह रहा हूँ। ढेर सारी बातें बहुत जल्दी एक ही सांस में कह देना चाहता हूँ। यदि मैं इसी तरह लिखता रहा तो सब कुछ अटपटा सा लगेगा। अतः अगले अनुच्छेद से प्रत्येक घटना को मैं क्रमबद्ध ढंग से प्रस्तुत कर रहा हूँ। ये कहानी और ये घटनाक्रम इतनी सनसनीखेज और इतनी रहस्यमय है कि जिसकी कोई कल्पना भी नहीं कर सकता। तो चलिए विस्तार से इस कथानक को पढ़िए मेरे साथ। उस रोज 13 दिसंबर था। कुछ लोग 13 के अंक को मनहूस मानते हैं। कम से कम उस 13 दिसंबर से पहले मैं ऐसे लोगों में से नहीं था, परंतु उस दिन घटी हृदय विदारक घटना ने मुझे भी ये मानने के लिए बाध्य कर दिया कि ये अंक सचमुच किसी न किसी रूप से मनहूस होता है। दोपहर का समय करीब 1 बज रहा था। मैं और मधु, ये मेरी पत्नी का नाम है, एंजॉय के रिश्ता में बैठे लंच ले रहे थे। मधु खाने में व्यस्त थी। अचानक ही मैंने उसे पुकारा, मधु जी। मधु के हाथ रुक गए। खाना वाकई अच्छा है। जी हाँ, रात के खाने से तो बहुत ही अच्छा। उस खाने को खाने वक्त तो मैं ये सोच रही थी कि घुमाने के नाम पर जाने इस बार आप मुझे कैसे शहर में ले आए हैं। मैं मुस्कुरा दिया, बोला, क्यों, जिंदलपुरम पसंद नहीं आया क्या?
अब तो पसंद आ रहा है। मधु भी मुस्कुराई। मैं खाने के नहीं, इस शहर के बारे में पूछ रहा हूँ बेवकूफ़। मधु की मुस्कुराहट गहरी हो गई। वो जानती है कि जब मुझे उस पर ज़्यादा प्यार आता है तो मैं अक्सर उसे बेवकूफ़ कह दिया कहता हूँ। बोली, शायद आपको मालूम नहीं कि अच्छा खाना मिलना भी अच्छे शहर की खूबियों में से एक है। तुम औरतों को तो बस खाने से ही मतलब है। मैंने छेड़ा। हाँ हाँ, क्यों नहीं, और तुम मर्दों को क्या चाहिए? सैर सपाटा, आंखें सेकने के लिए बाजार में घूमती तितलियां। सबसे खूबसूरत तितली तो मेरे सामने बैठी है। बस बस, बनाने को रहने दीजिए, मैं आपकी बीवी हूँ, पाठक नहीं जो आपकी लच्छेदार बातों में फंसने के लिए पाँच रुपए का नोट बर्बाद कर देते हैं। इस चुहलबाजी को जारी रखने के लिए अभी मैंने मुंह खोला ही था कि अचानक डाइनिंग हॉल में एक शोर सा उठा। काउंटर क्लर्क सहित कई के मुंह से दबा सा स्वर निकला, अ, अ, अनूप साहब, अ, अनूप साहब। हमारा ध्यान भी भंग हो गया। अचानक ही सरगर्मी सी बढ़ गई थी। मेजों पर लंच लेते ग्राहक खड़े हो गए। होटल के स्टाफ का प्रत्येक कर्मचारी साधारण अवस्था से बहुत ज़्यादा चुस्त और चौकस नजर आने लगा, और ऐसा उस युवा जोड़े के कारण हुआ था जो अभी-अभी हॉल में प्रवेश हुआ था। मधु और हॉल में मौजूद सभी लोगों के साथ मेरी नज़र भी उस तरफ उठ गई। काउंटर के समीप खड़ा वो खूबसूरत जोड़ा मुस्कुरा रहा था। युवक किसी राजकुमार के समान सुंदर था और युवती, उफ, मेरा दिल बहुत जोर से धड़क उठा। धड़कता हुआ गोश्त का लोथड़ा जैसे कंठ में आ फंसा। बरबस ही मेरे कंठ से दबी दबी सी चीख निकल गई, बीभा। मधु चौंक कर मेरी तरफ देखने लगी। मेरा ध्यान मधु की तरफ बिल्कुल नहीं था। दिल नियंत्रण से मेरा ध्यान मधु की तरफ तो बिल्कुल भी नहीं था। दिल नियंत्रण से बिल्कुल बाहर होकर किसी हथौड़े के समान पसलियों पर चोट कर रहा था। बिल्कुल बाहर किसी हथौड़े के समान चोट कर रहा था। सुंदर था वो युवक और युवती की जोड़ी।
मैं एक टक उसी तरफ देख रहा था, दृष्टि उसी पर चिपक कर रह गई थी, विभा के मुखड़े पर। हाँ, निश्चय ही वो विभा थी, इंद्र के दरबार की मेनका सी, उतनी ही सुंदर जितनी तब भी थी जब वो मेरे साथ पढ़ा करती थी, बल्कि उससे भी कहीं ज़्यादा। दूध से वो मेरे साथ वो मेरे साथ पढ़ा करती थी। दूध से गोरे पूर्णिमा के चांद से गोल मुखड़े पर वही मृग नैनी आंखें, पंखुड़ियों जैसे होठ, सुतवा नाक, घने काले और लंबे बाल, कंठ ऐसा जैसे कांच का बना हो। हाँ, वो विभा ही थी, विभा। उफ, मेरा दिल बहुत जोर से धड़क रहा था। ऐसा लगता जैसा गोश्त का लोथड़ा जैसे मेरे कंठ में आ फंसा हो। मैं एक टक विभा को ही देख रहा था। उसके होठों पर मुस्कान थी, जिस्म पर सच्चे गोटे के भारी जाल वाली कढ़ाई की गई साड़ी, उसी से मैच करता ब्लाउज, गोल भरी हुई कलाइयों में सोने की हीरे जड़ित चूड़ियाँ, गले में कीमती हीरो का जगमगाता करता नेकलेस, होठों पर नेचुरल कलर की लिपस्टिक, मुखड़े पर हल्का सा मेकअप, मस्तक पर नाक के ठीक ऊपर सिंदूरी सूरज, सिंदूर से भारी मांग, नाक में नथ और कानों में लटकने वाले बूंदे पहने वो विभा ही खड़ी थी। कमान सी भावों के नीचे उसकी काली और गहरी मुस्कुराती सी आंखों में मैं खो गया। मधु शायद एक टक उस वक्त मुझे ही देख रही थी। विभा की दृष्टि अभी तक मुझ पर नहीं पड़ी थी। मेरे दिमाग में बड़ी तेजी से सवाल उभरा कि अगर वो मुझे देख ले तो क्या पहचान लेगी, और यदि पहचान भी ले तो क्या मुझसे बात करेगी। अचानक ही जाने कहाँ से एंजॉय का मैनेजर प्रकट होकर उनके सामने पहुंचा। सेवा की तरह झुककर उनकी अगवानी की। शायद उसने कुछ कहा। अनूप और विभा एक खाली सीट की तरफ बढ़ गए। मेरे दिमाग में बड़ी तेजी से विचार कौन थी, ये अनूप वही जिंदल परिवार का एकमात्र जीवित चिराग है, अनूप जिंदल, और वो उसकी पत्नी है विभा जिंदल।
ओह, मेरे दिमाग में पहले ही ये ख्याल क्यों नहीं आया कि यही विभा विभा जिंदल होगी। आता भी कैसे? मैं तो ख्वाब में भी नहीं सोच सकता था कि विभा इतने बड़े घराने की बहू बन गई होगी। जो कुछ अपनी आंखों से देख रहा था, मुझे तो अब भी वो सब कुछ स्वप्न सा लग रहा था। इस परिवार के साथ जुड़कर विभा शर्मा अब विभा जिंदल बन गई है। अभी अतीत का वो टुकड़ा मेरी आंखों के सामने उभरा ही था कि कहाँ खो गए जनाब, क्या वो मुझसे भी सुंदर तितली है? मधु ने मुस्कुराकर कहा। मैं बुरी तरह चौंका, बोला, ओ, ओ, ओ विभा है। मधु, कौन विभा? मधु ने धीमे से पूछा। परंतु मैंने हड़बड़ाहट में अपना वाक्य इतनी जोर से बोल दिया था कि आवाज़ हॉल में मौजूद दूसरे लोगों के अतिरिक्त अनूप और विभा ने भी सुन ली थी। दूसरों के समान चौंक कर उन्होंने भी मेरी तरफ देखा। अगले ही पल विभा के कंठ में कहीं सितार बजा। वह वेद! मैं उछल पड़ा। मधु के सवाल का जवाब दिए बिना हक्का बक्का सा विभा की तरफ देखने लगा। ओह, तुम तो सचमुच वेद ही हो। विभा रूपी कोयल पुनः कूकी। वो खुश होकर लपकती सी हमारी सीट की तरफ आई। हड़बड़ाकर हड़बड़ाहट में एक झटके से मैं खड़ा हो गया। मधु भी खड़ी हो गई। हाँ, हाँ विभा। मैं हक्का बक्का सा था। म, मैं तो तुम्हें यहाँ देखकर चकित रह गया। सारे हॉल की तरह मधु भी चकित निगाहों से हमारी तरफ देख रही थी। तब तक अनूप भी हमारी सीट के करीब आ चुका था। विभा ने बताया, ये मेरे पति हैं अनूप जिंदल, और ये है वेद प्रकाश शर्मा, मेरे साथ एल एल बी में पढ़े हैं और वहीं जिनके आप उपन्यास पढ़ते हैं। ओह, कहने के साथ ही अनूप ने अपना हाथ आगे बढ़ा दिया। बोला, आपसे मिलकर बहुत खुशी हुई शर्मा जी, मैं आपका फैन हूँ। विभा अक्सर कहा करती थी तुम इसके साथ पढ़े हो। म, म, मुझे भी। मैंने जल्दी से हाथ मिलाते हुए कहा, ये मेरी पत्नी है मधु। मधु ने अपनी आदत के मुताबिक हाथ जोड़कर नमस्ते की, होठों पर मुस्कान भी घेरी और बोली, लंच आपको हमारे साथ ही लेना पड़ेगा। Why not? बैठो विवाह, तुम्हारा क्लास फेलो मिल गया है और मेरा फेवरेट राइटर, लंच में मज़ा आ जाएगा। कहने के साथ ही अनूप कुर्सी पर बैठ गया, विभा उसके सामने वाली कुर्सी पर। मैं और मधु भी बैठ गए। और सुनाओ वेद, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? विभा ने पूछा। मेरे कुछ कहने से पहले ही अनूप बोल पड़ा, क्या कर रहे होंगे, किसी नए प्लॉट की तलाश में होंगे।
मैं और मधु हंस पड़े। देखिए जी, आप हम दोस्तों की बातों के बीच में नहीं टपकेंगे, विभा ने अनूप से कहा। आपको अपने लेखक से बात करनी है तो बाद में करें, फिलहाल चुप रहने में ही आपकी भलाई है। अनूप ठहाका लगाकर हंस पड़ा। मधु और मैं भी मुस्कुरा दिए। अनूप ने मधु से कहा, लीजिए मधु जी, हम दोनों ठूठ रह गए, ये पुराने दोस्त मिल गए, अब भला हमारी परवाह क्या करेंगे। पुरानी दोस्ती में कशिश ही ऐसी होती है। मधु ने कनखियों से मुझे देखा। मेरे कुछ कहने से पहले ही वहां वेटर आ धमका। उनसे पूछकर मैंने उनकी पसंद के लॉन्च का ऑर्डर का सारा सामान वेटर को बता दिया। वेटर यूं ले आया जैसे लेने के लिए ही कहीं गया ही नहीं था। हम चारों एक साथ लंच लेने लगे। इधर उधर की बातें होती रही। विभा ने स्वयं स्वीकारा कि अब जासूसी उपन्यास क्षेत्र में मेरा नाम खूब चल रहा है। उसने सफलता के लिए मुझे बधाई दी। अनूप जिंदल किसी पाठक के सामने ही मेरे उपन्यासों की तारीफ करता रहा, साथ ही कुछ ही कुछ वैसे प्रश्न करता रहा जैसे अक्सर मिलने पर पाठक करते रहते हैं। जिस वक्त मैं और अनूप बात कर रहे थे उस वक्त मधु और विभा के बीच जाने क्या खिचड़ी पकती रही। लंच में हमें एक घंटा लगा और इस घंटे में ऐसा लगने लगा था कि जाने हम सब कितने पुराने परिचित हैं। अनूप ने हमें डिनर पर इनवाइट किया और हमारे काफ़ी इनकार करने पर भी न माना तो हमें स्वीकार करना ही पड़ा। हमने उनसे डिनर उन्हीं के यहाँ लेने का वादा कर लिया। कमरे की चटकनी अंदर से लगाकर मैं अभी घुमा ही था कि मधु ने पूछा, कहीं जनाब, कौन है ये विभा देवी? क- कौन है, क्या मतलब? मैं थोड़ा बौखलाया। तुम्हें परिचय दिया तो था, वो एलएलबी में मेरे साथ पढ़ी है। पढ़े तो और भी बहुत से स्टूडेंट्स होंगे। चंचल मुस्कुराहट के साथ मधु ने मुझे गहरी दृष्टि से देखते हुए कहा, लेकिन वो विभा देवी मुझे कुछ विशेष ही आपके साथ पढ़ी हुई नजर आई। जी उठी, किसी गरीब को खजाना मिल गया हो। ऐसे मत कहो मधु, मैं गंभीर हो गया। विभा के बारे में ऐसा सोचना भी पाप है। मधु का चंचल स्वर, कैसा सोचना? वो ऐसा ही जैसा तुम सोच रही हो।
कैसा सोच रही हूँ मैं? शायद यही कि जब वो मेरे साथ पढ़ती थी तो मुझसे कुछ प्यार व्यार करती थी। क्यों नहीं हो सकता, उम्र ही ऐसी होती है। स्टूडेंट्स लाइफ में अक्सर ये लोग लग ही जाता है। मधु मुझे छेड़ रही थी, जबकि मैं पूरी तरह गंभीर था। बोला, ये माना मधु कि स्टूडेंट्स लाइफ में अक्सर प्यार हो जाता है, लेकिन सच मानो वो सब लड़कियों से अलग थी। बहुत ही ब्रिलियंट, समझदार और सुलझे हुए पैने दिमाग की मालिक थी विभा। आप तो बड़ी तारीफ कर रहे हैं उसकी। मधु, सचमुच विभा है ही तारीफ के काबिल। अभी तुम उसके बारे में कुछ नहीं जानती, कुछ ही देर की मुलाकात है ना। मेरे साथ वो तीन साल पढ़ी है। उसका दिमाग बहुत तेज है, बहुत ही पैना। सिर्फ मैं या दूसरे सब स्टूडेंट्स ही नहीं, बल्कि एल एल बी के हमारे प्रोफेसर भी विभा के दिमाग का लोहा मानते थे। वो अपनी सुंदरता से हजार गुना ज़्यादा बुद्धिमान और ब्रिलियंट स्टूडेंट थी। सेकेंड ईयर में एक दिन अचानक ही हॉस्टल के कमरे में हमारे एक साथी स्टूडेंट्स की लाश पाई गई। सभी चौंक पड़े थे। किसी की समझ में नहीं आ रहा था कि हत्या कब, किसने और क्यों की। केस जब पुलिस के बस का ना रहा तो प्रशासन ने केंद्रीय खुफिया विभाग को सौंप दिया। खुफिया विभाग के जासूसों से पहले ही अत्यंत जटिल केस को विभा ने अपनी बुद्धि और तफ्तीश से हल करके सबको चकित कर दिया था। मैं उसके दिमाग की नहीं जनाब, सुंदरता की बात कर रही हूँ। सच मधु, प्यार व्यार की तरफ उसका कोई ध्यान नहीं था। अरे आप तो सीरियस है। हल्के से चौंक कर इस बार मधु भी गंभीर हो गई। कमाल कर रहे हैं आप भी, क्या मैं आपको नहीं जानती हूँ? क्या मतलब? मैं तो मजाक कर रही थी। आप शायद सचमुच ये समझते कि मैं आपके और विभा के संबंधों पर शक कर रही हूँ। ऐसा नहीं है मधु, मैं जानता हूँ कि मेरे बारे में कम से कम तुम ऐसा कभी नहीं सोच सकती। फिर आज अचानक ही इतने सीरियस कैसे हो गए? दरअसल तुम्हारा ये सोचना ठीक ही था कि स्टूडेंट्स लाइफ में युवक युवतियाँ अक्सर बहक जाया करते हैं। बात तुमने बिल्कुल उल्टी कही थी। दरअसल विभा कभी नहीं बहकी, उसे लेकर अक्सर लड़के ही बहक जाया करते थे। उन बहकने वाले लड़कों में मैं भी शामिल था। क्या मतलब? मधु चौंकी। मैं तुम्हें आज अपनी जिंदगी की किताब के कुछ ऐसे पृष्ठ पढ़ाना चाहता हूँ जिन्हें तुमने कभी नहीं पढ़ा था। यूँ समझो कि जिन्हें मैं खुद भूल चुका था।
मैं आपके साथ फेरे ही आपकी ज़िंदगी की किताब पढ़ने के लिए लिए हैं, तो सुनो। मैं एक लंबी सांस लेने के बाद शुरू हो गया। एलएलबी में हम तीन साल साथ साथ पढ़े। मैं भी हॉस्टल में रहता था और विभा भी, हमारे अन्य सहपाठी भी। एलएलबी पढ़ाई ही दिमाग की है और दिमाग में हम सब में तेज थी विभा। मैं मध्यम श्रेणी के दिमाग वाले विद्यार्थियों में से तो क्या, उस जमाने में पूरे कॉलेज में विभा से सुंदर लड़की नहीं थी। अनेक मनचले और रोमांटिक मिजाज के लड़के विभा का सामीप्य पाने के लिए बहाने ढूंढा करते थे, लेकिन विभा का ध्यान कभी इस तरफ रहा ही नहीं। उसका ध्यान सिर्फ और सिर्फ अपनी पढ़ाई में ही था। मुझे ये कहने में कोई हिचक नहीं है कि फर्स्ट ईयर से ही वो मुझे अच्छी लगती थी। उसका ख्याल आते ही मेरे मन में मीठा मीठा दर्द होने लगता था। उसके सामने पहुंचते ही दिल बड़ी जोर से धड़कने लगता था। मेरा मन उससे बातें करने, उसे देखते रहने के लिए किया करता था। उसके ख्यालों में गुम होकर मैं रात रात भर जागता रहता। उसे देखने के क्षण से ही मैं उसकी तरफ आकर्षित होने लगता था और ये आकर्षण समय के साथ बढ़ता ही चला गया। संयोग से जिस किसी दिन वो मुझे नहीं दिखती तो मन बेचैन, सब कुछ खाली खाली सा महसूस देता। ऐसा लगता जैसे कि वो दिन बिल्कुल बेकार गुजरा। संक्षेप में आज ही मुझे ये स्वीकार करने में कोई संकोच नहीं है कि मैं उससे प्यार करने लगा था, परंतु मैंने कभी दूसरे लड़कों की तरह उसे कभी कुछ कहा नहीं, बातें करने का बहाना तक तलाश नहीं किया। यहाँ तक कि फर्स्ट ईयर में मेरी विभा से कभी कोई बात तक नहीं हुई। मेरा प्यार पूर्णतया एक तरफा और मूक था, पूरी तरह खामोश। हाँ, दूसरे की तरह मैं भी उसके दिमाग का लोहा मानने लगा था। उन दिनों विभा अत्यंत ही सादगी थी। चेहरे पर पूर्ण गंभीरता लिए वो पूरी यूनिवर्सिटी में प्रथम आई, जबकि मैं केवल सेकेंड क्लास मार्क्स ही प्राप्त कर सका था। दिमाग और पढ़ाई के मामले में मैं उसके सामने कहीं भी नहीं ठहरता था। खैर, हम सेकेंड ईयर में प्रवेश कर गए। इस साल वो मेरी दोस्त बन गई। हम कैंटीन और मेस एक साथ अटेंड करने लगे। वो मुझसे खुलकर दोस्तों जैसा व्यवहार करती थी। उस सारे साल में प्रत्येक रात को दृढ़ निश्चय करता रहा कि कल विभा से अपने मन की बात कह दूंगा, परंतु दिन में सिट्टी पिट्टी गुम हो जाती थी। जब भी मैं उसके सामने होता था, दिल की बात उसे कह देने की जैसी हिम्मत ही नहीं होती थी। विभा की गंभीरता, उसकी निश्चल और स्वच्छ बातें मुझे कुछ कहने ही नहीं देती। साहस टूट जाता। हर दिन यही हुआ। कई बार ये सोचकर कि मैं जुबान से कुछ नहीं कह पा रहा हूँ, पत्र लिखे मगर दे ना सका। पत्र लिखे लेकिन कभी उस तक पहुंचा ना सका। पत्र दो चार दिन में पड़ा रहता, फिर उसे फाड़ कर नया लिख लेता। सारे साल मैं यूं ही पत्र लिखता रहा और फाड़ता रहा। उन दिनों मेरे लिखे उपन्यास भी प्रकाशित होने लगे थे, मगर मेरे नहीं, किसी अन्य के नाम से। विभा ने पुनः यूनिवर्सिटी टॉप की। इस बार मेरे फर्स्ट क्लास के मार्क्स थे। शायद उसी के साथ रहने के कारण हम तीसरे साल में प्रविष्ट हो गए। वो सारा साल भी यूं ही निकल गया। मैं कभी अपनी प्यार को जुबां पर भी नहीं ला सका, नहीं अन्य किसी माध्यम से विभा को अपने दिल की बात बता सका। हमारे पेपर शुरू हो गए और अंतिम पेपर छूटने के बाद विभा विभा उसकी तरफ भागते हुए मैंने उसे पुकारा और रुकी। बोली, हेलो वेद, पेपर कैसा रहा? ठीक। भागने के कारण मैंने अपनी उखड़ी हुई सांस को नियंत्रित करने की कोशिश की। क्या बात है? विभा मुस्कुराई। काफ़ी दूर से भाग कर आ रहे हो? न, नहीं, ऐसी तो कोई बात नहीं है। मैं संभला। खैर, आज के बाद हम अपने अपने शहर लौट जाएंगे, इसलिए सोच रहा था कि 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 मेरे गले में जैसे कुछ फंस गया था। हाँ हाँ, बोलो ना, क्या सोच रहे थे? ये कि हम साथ बैठकर आखिरी बार चाय पी ले। ओह, ये बात थी। आओ, मैं कैंटीन की तरफ ही जा रही थी। कैंटीन नहीं विभा, मैं सोच रहा था कि कहीं बाहर। मेरे मुंह से निकलता ही चला गया। विभा का चेहरा अचानक ही गंभीर हो गया। मेरा दिल घबरा उठा। थोड़ी कठोरता सी भी उसके चेहरे पर उभरी। घबरा कर मैं उससे अपनी कही हुई बात पर क्षमा मांगने वाला था कि अचानक उसके होठों पर बड़ी प्यारी सी मुस्कान उभर आई। बोली, चलो, जब आखिरी बार ही साथ बैठकर चाय पीनी है तो वहीं पिएंगे जहां तुम कहोगे।
मेरा मन मयूर नाच उठा। दिल में एक उमंग सी उठी। लगा कि वो भी मेरे दिल की भावनाओं को समझती है, फिर भी मेरे साथ चाहे जहाँ चलने के लिए तैयार है। इसका सीधा सा अर्थ है कि वो मेरा प्यार स्वीकार कर लेगी। हम दोनों एक होटल के कैबिन में जा बैठे। रास्ते में मैंने दृढ़ निश्चय कर लिया था कि आज जैसे भी हो अपने दिल की बात विभा से कह कर ही रहूँगा। और चाय के मेज पर आते ही मैंने कहा, विभा। हम दोनों एक होटल के केबिन में जा बैठे। रास्ते में मैंने दृढ़ निश्चय कर लिया था कि आज अपने दिल की बात भी विभा से कह कर ही रहूँगा। और चाय के मेज पर आते ही मैंने कहा, विभा। हूँ। जाने किन विचारों में डूबी विभा चौंकी। उसने मेरी तरफ देखा। मैं सब पकाया, किंतु शीघ्र ही संभाल कर बोला, मेरा एक उपन्यास मेरे नाम से छप गया है। रियली? उसने आश्चर्य व्यक्त किया। हाँ, कहने के साथ ही मैंने जेब से दहकते शहर उपन्यास निकालकर मेज पर रख दिया। उसने उपन्यास उठाते हुए कहा, very good, congratulations Ved. Thank you. मैं इतना ही कह सका। विभा दहकते शहर को उलट पुलट कर देखती रही। उसके मुखड़े की तरफ देखता हुआ मैं असली बात कहने का साहस जुटाता रहा। उपन्यास को देखते हुए ही उसने पूछा, छपकर मार्केट में कब आया ये? एक महीने पहले। और तुम ये खुशखबरी मुझे आज दे रहे हो? हाँ विभा। मेरा स्वर स्वप्निल सा उठा। तुम्हें ये खुशखबरी देने के लिए मैंने आज ही का दिन चुना था। आज का दिन? वह क्यों? क्योंकि आज मैं तुमसे एक और बात करने वाला हूँ। कैसी बहकी बहकी बातें कर रहे हो वेद? मैंने सारी दुनिया भर का साहस बटोर कर कहा, ये एक ऐसी बात जिसे तुमसे कह देने के लिए मेरा मन तभी हुआ था जिस क्षण तुम्हें देखा था, किंतु तीन साल तक भी ना कह सका। ऐसी क्या बात है विवाह? मैं तुमसे। मेरा हलक सूख गया, सारा चेहरा पसीने से भरभरा उठा। प्यार करता हूं। विभा ने मेरा वाक्य पूरा कर दिया। मेरा दिल धक से रह गया। सच, उन दो चार क्षणों के लिए मेरा दिल बिल्कुल नहीं धड़का था। चेहरे पर ढेर सारी पसीना और हक्का बक्का रह जाने के भाव लिए मैं उसकी तरफ देखता रहा। मैं तो उससे अपना वाक्य पूरा भी नहीं कर सका था। मैंने तो सिर्फ कहा था, विवाह, मैं तुमसे।
प्यार करता हूँ। विभा ने मेरा अधूरा वाक्य पूरा कर दिया था। वो बिल्कुल गंभीर थी। मेरे मुंह से बड़ी मुश्किल से फंसी फंसी आवाज निकली, हाँ, हाँ, चलो तुमने ये बात कही तो सही, विभा बोली। उसके इस वाक्य ने मेरे हौसले बुलंद कर दिए। बोला, सच विभा, मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ। मुझे अपने नाम से छपने वाली इस पहली कृति की कसम है, तुमसे शादी करना चाहता हूँ। इतनी बड़ी कसम? मैं इससे भी बड़ी कसम खा सकता हूँ विभा। सच, मैं तुमसे बेहद, उफ, तुम्हारी कसम, तुम्हारे इस खूबसूरत मुखड़े की तरफ देखकर मैं हमेशा से यही कल्पना करता रहा हूँ कि इस मस्तक पर सिंदूरी बिंदिया लगेगी, तुम्हारी मांग से सिंदूर भरा होगा। उस रूप में तुम कितनी सुंदर लगोगी, अपने इस रूप से कई गुना ज्यादा सुंदर। ओ बिंदिया, ओ सिंदूर, सब मेरे लिए होगा। म- मैं वेद, उसने टोका। उड़ते उड़ते जैसे किसी ने मेरे पंख काट दिए। चौंक कर उसकी तरफ देखने लगा। उसने बड़े ही शांत और गंभीर स्वर में कहा, मैं जानती हूँ कि तुम भावुक हो। भावुक न होते तो लेखन की तरफ कभी न झुकते, लेकिन भावनाओं में इतनी दूर तक मत बहो कि उन्हीं में डूब कर रह जाओ। क्या, क्या मतलब विभा? मैं जमीन पर आ गिरा। मैं इन प्यार मोहब्बत की बातों से नफरत करती हूँ। वो विभा, मैं किसी जख्मी के समान छटपटा सा उठा। जो तुमने कहा है या आगे भी जो कुछ तुम कह सकते हो वो मैं जानती हूँ। आज से नहीं बल्कि तभी से जब हम फर्स्ट ईयर में थे। तुमसे पहले भी सैकड़ों लड़के मुझसे यही कह चुके हैं। म- मैं उन लड़कों जैसा नहीं हूँ विभा, जानती हूँ। इसलिए तुम्हारे कहने पर मैंने वैसा नहीं किया जैसा उन लड़कों के साथ करती रही हूँ। ऐसा कहने से पहले ही मेरे हाथ का झनटादार थप्पड़ उनके गाल पर पड़ता था, मगर तुम्हारे साथ मैं ऐसा नहीं कर सकी। जानना चाहते हो क्यों? क्यों? क्योंकि मैं जानती हूँ कि तुम सचमुच मुझसे बेहद प्यार करते हो। मैं चकित निगाहों से उसकी तरफ देखता रहा। वो कहती ही चली गई, सचमुच अपनी बात कहने के लिए तुमने बहुत अच्छा दिन चुना है, हमारी कॉलेज लाइफ का आखिरी दिन। अगर तुमने आज से पहले कभी मुझसे ये बात कही होगी तो तुम्हारे साथ भी वही व्यवहार करती, किंतु तुमने सचमुच गर्व के धैर्य का सबूत दिया है, इतना जबरदस्त धैर्य का कि मैं खुद भी तुम्हारे मुंह से ये वाक्य सुनने के लिए बेचैन हो उठी थी। वो विभा, प्यार।
खांसी और बैर किसी के छुपाने से छुपते नहीं है वेद, और कम से कम उस लड़की से तो बिल्कुल भी नहीं छुपा सकता जिससे उसके इर्द गिर्द रहने वाला पुरुष प्यार करता हो। हर नारी को ईश्वर ने पुरुष की नज़रों का अर्थ समझने की अद्भुत शक्ति दी है। भले ही नारी अनजान बनी रहे, लेकिन वो जानता है कि कौन सा मर्द उसे किस दृष्टि से देखता है। एक नारी होने के कारण वही अद्भुत शक्ति मुझ में भी है और उस शक्ति ने मुझे उसी क्षण तुम्हारे मनोभाव बता दिए थे जिस क्षण तुमने मेरी तरफ पहली बार देखा था, आज से तीन साल पहले एडमिशन वाले दिन। फिर भी तुम इसलिए फर्स्ट ईयर में मैंने तुमसे बात तक नहीं की। हाँ, तुम्हारी नज़र मैं बराबर पड़ रही थी। मुझे उम्मीद थी कि किसी न किसी बहाने मुझसे बात करने या मेरा समीप पाने का प्रयास करोगे, मुझसे वही वाक्य कहोगे जो तुमने आज कहा है, मगर तुमने मेरी इस धारणा को गलत साबित कर दिया। पूरा साल गुजर गया, तब मैं समझ गई कि तुम दूसरे लड़कों की तरह कम से कम छिछोरे नहीं हो। अपने अलावा मैंने तुम्हें कभी अन्य लड़की की तरफ आंख उठाकर देखते भी नहीं देखा, जबकि मैं जानती हूँ कि तुमसे बहुत सी लड़कियां इंटरेस्ट लेती थी। तुम्हारे इसी कैरेक्टर ने सेकेंड ईयर में मुझे तुम्हारा दोस्त बना दिया। जब दूसरा साल भी गुजर गया तो मैं तुम्हारे प्यार की कायल हो गई। गुजरते हुए तीसरे साल ने मुझे बेचैन कर दिया और आज सुबह तक मेरी बेचैनी बहुत बढ़ गई थी। जानते हो क्यों मैं ये बेचैनी शब्द क्यों प्रयोग कर रही हूँ? क्यों? क्योंकि मैंने तुम में देश का एक अच्छा डिटेक्टिव नॉवेलिस्ट बनने के गुण देखे हैं। विभा, ये सच है वेद, और ये भी सच है कि तुम्हारे कैरेक्टर से प्रभावित हूँ, तुम्हारे जज्बातों की कद्र करती हूँ, तुम्हारे दिमाग में जिंदगी भर के लिए रह जाने वाली खलबली, दिल पर रह जाने वाले बोझ की हुक शायद तुम्हें कभी अपने कार्य के प्रति ईमानदार ना होने देता। मुझे डर था कि अगर तुमने मुझसे बात नहीं की तो देश तक भावी और अच्छे जासूसी उपन्यास को खो देगा। यही मैं नहीं कहती। मैं अभी समझ नहीं सका हूँ कि तुमने मेरे प्यार को स्वीकार किया या कह चुकी हूँ वेद कि मुझे इस किस्म की बातों से नफरत है। उसने मेरा वाक्य बीच में ही काट दिया। तुम्हें भी सलाह दूंगी कि इस प्यार व्यार के चक्कर में कम से कम तब तक ना पड़ना जब तक कि कुछ बन ना जाओ। ये चक्कर इंसान को उसके असली मकसद से भटका देता है।
एजुकेशन पूरी करने के बाद आज से हमारी लाइफ शुरू हुई है। हमें अपने अपने क्षेत्र में आगे बढ़ना है। तुम्हें उपन्यासकार बनना है, बहुत अच्छा। अपने क्षेत्र में सबसे ऊपर जाना है तुम्हें। ये एक दोस्त की राय, शुभकामना है, सिर्फ दोस्त की। सच, मेरे मन में तुम्हारे लिए एक दोस्त के अलावा कोई भावना नहीं है। ये रिश्ता सबसे ऊंचा है वेद, पति पत्नी के रिश्ते से भी कहीं ऊंचा। प्लीज किसी अन्य भावना का मिश्रण करके इसे दागदार मत करो। ऐसा करके तुम अपने साथ नाइंसाफी करोगे। म-, मगर मैं जानती हूँ कि क्या कहोगे, यही ना कि तुम अपने दिल के हाथों से विवश हो। ये एक कच्ची भावना है वेद, बहुत कच्ची, बिल्कुल अस्थायी। जानती हूँ कि इस वक्त तुम्हें मेरे इनकार पर बहुत दुख होगा, किंतु वो दुख अस्थायी है। आंखें मूंद कर सब कुछ भी याद नहीं रहने देगा। इन क्षणों को, इन क्षणों में मिलने वाले उन दुखों को जिन्हें तुम असहनीय समझ रहे हो, भूल जाओगे। और उसने सच कहा था मधु, मैं बताता ही चला गया। एक एक शब्द बिल्कुल ठीक कहा था विभा ने। मैं समझ चुका था कि उसने मेरा प्यार ठुकरा दिया है। सच, उस वक्त कठोर हकीकत से भरी उसकी ढेर सारी बातों में से मेरे पल्ले एक भी नहीं पड़ी थी। मेरे सिर पर प्यार का भूत सवार था, इसलिए केवल यही बात मेरे पल्ले पड़ सकी कि विभा ने मेरा प्यार ठुकरा दिया है। उसकी शेष बातों का मैंने यही अर्थ निकाला कि वो मुझे बच्चा समझकर शब्दों के खिलौने से बहला रही है। बहुत दुख हुआ था मुझे। लगा था कि इस चोट को पूरी ताकत लगाने के बावजूद भी मैं बर्दाश्त नहीं कर सकूंगा, मगर अब विभा की तरफ से इतने स्पष्ट इनकार के बाद हो भी क्या सकता था। एक तरफा प्यार से क्या होता है, जिसके मन में मेरे लिए दोस्ती से आगे की कोई भावना ही नहीं है, उसके मन में मैं अपने लिए प्यार नहीं भर सकता था। ये सोचकर मैंने उस केबिन में उसकी बातों में आ जाने का नाटक किया। मैंने कहा कि उसे मैं अपने दोस्त के रूप में ही याद रखूंगा। उसने मुझसे वादा लिया कि मैं अपने उपन्यास लेखन के काम में चारों तरफ से आंखें मूंद कर जुट जाऊंगा। इस सारी उधेड़बुन में हम दोनों की बिल्कुल ठंडी हो चुकी थी हमारी चाय। हमने चाय दोबारा मंगाई, दोस्तों की तरह पी। वहाँ से उठकर दोस्तों की तरह ही हॉस्टल तक आए और फिर हमारे हाथ एक अनिश्चित समय तक की विदाई के लिए मिल गए।
फिर क्या हुआ? बहुत ध्यान से सुनती हुई मधु ने पूछा। अपने हॉस्टल के कमरे में आकर मैं पलंग पर गिर गया, फूट फूट कर रोया। उसके इनकार से दिल पर लगी चोट मुझे बिल्कुल असहनीय महसूस दे रही थी। यहाँ तक कि एक बार को तो मेरी शब्दों का ख्याल आ गया। उसने मुझसे उपन्यासकारों की श्रेणी में बहुत ऊंचा उठने की इच्छा की थी। उस सारी रात मैं एक क्षण के लिए भी नहीं सोया, फूट फूट कर रोता रहा। सुबह को सात बजे पता लगा कि विवाह प्रातः पाँच बजे वाली गाड़ी से ही चली गई है। मेरे दिल में पुनः दर्द की एक तीव्र लहर उठी। मैं फिर रो पड़ा, मन हल्का हो गया। उसके बाद सचमुच मैंने पूरी लगन से सब कुछ भूलकर अपने काम में जुट जाने की ठान ली। ये सोचकर कि मेरी विवाह की यही इच्छा थी। मेरी मेहनत रंग लाने लगी, नाम उभरने लगा। कुछ दिन तक विवाह की याद एक कसक बनकर दिल में चुभती रही और फिर धीरे धीरे उस पर गर्द सी छाने लगी। लाखों पाठक मुझे प्यार करने लगे थे। उन्हीं के प्यार और अपने उपन्यासों की कहानी में डूब गया। उसने सच ही कहा था कि लगा दिल में लगा जख्म भर गया। तुमसे शादी भी हो गई और मैंने विवाह के साथ गुजारे वक्त को इतना भी महत्वपूर्ण नहीं समझा कि कभी उनका जिक्र तुमसे करता। किसी ने सच कहा है मधु, वक्त बड़े से बड़े जख्म को भी भर देता है। और बीते वक्तों के साथ, विवाह के साथ गुजारे गए वो सारे हसीन लम्हे भी अब धूमिल पड़ चुके हैं। कर्तव्य विमूढ़ सी मधु मेरी तरफ देखती रह गई। चुप होने पर जब मैंने उसे इस तरह अपनी तरफ देखते हुए पाया तो पूछा, क्या हुआ मधु, तुम मुझे इस तरह क्यों देख रही हो? क्या आप वाकई वैसा है जैसा अभी अभी आपने कहा? क्या मतलब? क्या आप सचमुच विवाह को भुला बैठे थे? कुछ भी ना समझते हुए मैंने कहा, हाँ लगभग। आज मुझे चोट सी लगी है। मैंने तो कल्पना भी नहीं की थी कि आप इतने स्वार्थी हो सकते हैं, इतने खुदगर्ज। मेरी नज़र में ऐसे तो नहीं थे आप। म-, मधु, मैं समझ नहीं पा रहा हूं कि तुम क्या कहना चाहती हो। आप उसे भूल गए, उसे जिसकी वजह से आज आपका नाम लाखों करोड़ों पाठक जानते हैं, वरना आप शायद आपका कोई अस्तित्व ही ना होता। आप उसी को भूल बैठे थे। उफ, काश आपने पहले कभी मुझे हॉल में चमकी थी। काश उस वक्त मुझे पता होता कि वो इतनी महान है तो मैं बड़ी श्रद्धा से सुनकर उसके चरण स्पर्श करती। म-, मधु, जानते हो क्यों? मैं हक्का पक्का सा उसे देखता रह गया था, जबकि वो इतनी चली दिलवाला है और मैं उसे क्षमा मांगती। ये कहती कि मेरा पति खुदगर्ज है, उसे भूल गया था। अपने स्वार्थी पति की तरफ से मैं क्षमा मांगती हूँ। मधु के तमतमाए चेहरे की तरफ मैं देखता ही रह गया। काफी देर तक तो कुछ कहने का साहस ही न जुटा सका। काफी कोशिश के बाद थोड़ी देर के बाद बोला, लगता है कि तुम ठीक ही कह रही हो मधु, मुझे विभा को नहीं भूलना चाहिए था। अगर आप सच पूछे तो आपकी सरस्वती विभा ही है। उस दिन कैबिन में जो बातें उसने आपसे की वो इतनी सुलझी हुई और सत्यता से भरी बातें थी कि मैं वैसी बातें करने की कल्पना भी नहीं कर सकती। मैंने तो आज से पहले ये भी नहीं सोचा था कि कोई लड़की इतने सुलझे हुए दिमाग की भी हो सकती है। सचमुच मधु, मैं एक बार फिर कहूँगा कि विभा बेहद ही ब्रिलियंट है। आज उसे देखते ही मैं बुरी तरह चौंक पड़ा। दिल के जख्म पर लगे टाँके जैसे उधेड़ते चले गए। वो बेहद सम्मानित है, मेरे लिए श्रद्धा की पात्र। मुझे देखते ही उसका चेहरा किस तरह खिल उठा था। हे भगवान, जल्दी ही डिनर का वक्त हो ताकि उस देवी के चरण छूकर मैं आपके गुनाह की माफी मांग सकूं। ये सोचकर मेरे मन में मधु के लिए ढेर सारा प्यार उमड़ आया कि ये शब्द उसने उस लड़की के लिए कहे हैं जिसका मैं कभी बुरी तरह दीवाना बना रहा था। ये जानने के बाद कि जिंदल परिवार की बहुरानी से हमारे इतने घनिष्ठ संबंध हैं, होटल का सारा स्टाफ हमें विशेष सम्मान और श्रद्धा से देखने लगा था। मैनेजर ने हमें बताया था कि जिंदल परिवार ने अपने निवास स्थान का नाम मंदिर रखा है। पौने सात बजे ही हम टैक्सी द्वारा मंदिर की तरफ रवाना हो गए। जब मंदिर के पोर्च में हम टैक्सी से उतरे तो भौचक्के से अपने चारों तरफ देखने लगे। मंदिर नाम की वो इमारत किसी भी रूप में ताजमहल से कम खूबसूरत नहीं थी। ऊंची और संगमरमरी बाउंड्री वाल के घिरे भूभाग के बीचों बीच खालिस सफेद रंग के संगमरमरी पत्थरों से बनी पांच मंजिली इमारत सीना ताने खड़ी थी। इमारत के चारों तरफ लॉन था। लॉन में दीवार, अशोक, जामुन और सहतूत आदि के अनेक वृक्ष थे। घास ऐसी थी जैसे हरे रंग का मखमली कालीन बिछा हो। क्यारियों में खिले सैकड़ों किस्म के फूल वातावरण को महकाए हुए थे।
इमारत का मुख्य द्वार किसी किले की तरह विशाल एवं भव्य था और द्वार के मस्तक पर लिखा था मंदिर। किसी बगुले के से सफ़ेद रंग की बेदाग वर्दी पहने मंदिर के चार सेवकों ने हमारी अगवानी की। वे हमें इमारत के अंदर ले गए। हमने देखा कि इमारत के भीतरी भाग में लगे सभी पत्थरों पर रामायण की चौपाइयाँ लिखी थी। सिर्फ फर्श पर चौपाइयाँ नहीं लिखी थी। हमारी अगवानी करते हुए सेवक हमें कई गैलरियों, हॉलों और दलानों से गुजरते हुए ले जा रहे थे। दीवारों, थंभों और छतों में जड़े पत्थरों पर लिखी रामायण की चौपाइयों को मैं और मधु पढ़ते हुए भौचक्के से चले जा रहे थे। अचानक ही मैंने एक सेवक से पूछा कि क्या समूची इमारत पर ही ये चौपाइयाँ लिखी है? तब उसने बड़े सम्मानित स्वर में जवाब दिया, जी हाँ, दरअसल इमारत की सभी दीवारों पर चौपाइयों के रूप में संपूर्ण रामायण लिखी हुई, इसलिए इस इमारत का नाम मंदिर रखा गया है। संपूर्ण रामायण? ना चाहते हुए भी मेरे मुंह से चकित सा स्वर निकल पड़ा। आगे बढ़ते हुए उसने हल्की सी मुस्कान के साथ सिर्फ इतना ही कहा, जी हाँ। मेरा दिमाग झन्ना करा गया। मन ही मन उस आइडिया की सेवकों के लिए बिना नहीं रह सका। मधु भी भौचक्की सी मेरे साथ सेवकों के पीछे चली जा रही थी। सेवकों ने हमें एक बहुत बड़े हॉल में पहुंचा दिया था। वहीं विभा थी जो हमें देखते ही स्वागत के लिए खड़ी हो गई थी। यदि मैं उस हॉल की खूबसूरती का वर्णन करने बैठूं तो शायद कई पेज भरता चला जाऊंगा, इसलिए संक्षेप में केवल इतना ही लिखूंगा कि हॉल इंद्र की मधुशाला जैसे लग रहा था। बीचों बीच एक बहुत लंबी डाइनिंग टेबल रखी थी। टेबल पर सजे थे चांदी के चमचमाते हुए बर्तन। विभा ने हमें डाइनिंग टेबल से संबंधित कुर्सियों पर बैठाया। मधु ने सचमुच उसके चरण स्पर्श करे, मेरे स्वार्थीपन की क्षमा मांगी। जब मधु ने ऐसा किया तो कुछ भी न समझने के कारण विभा बौखला सी गई। जब मैंने उसे सब कुछ समझाया तो खिल खिलाकर हंस पड़ी। बोली, वेद को एक अच्छा लेखक बनाने के लिए मैंने कुछ नहीं किया। किसी को कोई कुछ नहीं बना सकता। हर व्यक्ति अपने टैलेंट और मेहनत से कुछ बन जाया करता है। कुछ देर तक इसी तरह की औपचारिक बातें होती रही।
मैंने चौंकते हुए पूछा, मिस्टर अनूप कहाँ हैं? नज़र नहीं आ रहे? अभी आ जाएंगे। विभा के स्वर में अजीब सी गंभीरता उभर आई। लेकिन हमें यहाँ बुलाकर वे खुद चले कहाँ गए? गए नहीं, गए कहीं नहीं, वहाँ उस कमरे में है। विभा ने एक बंद कमरे की तरफ इशारा किया। मैं और मधु चकित रह गए। दृष्टि बंद दरवाजे पर स्थिर हो गई। मेरे मुंह से हैरत में डूबा स्वर निकला, उस कमरे में? मगर क्यों? मिस्टर अनूप उस कमरे में क्या कर रहे हैं? उन्हें बुलाओ विभा। अभी नहीं। विभा का स्वर पहले से भी कहीं ज़्यादा गंभीर था। साढ़े सात बज रही वाल क्लॉक की तरह देखती हुई वो बोली, तीस मिनट। मगर किस चीज़ में? उनके बाद आने में। मैं कुछ समझा नहीं विभा। मेरा स्वर हैरत में डूबा जा रहा था। मिस्टर अनूप ठीक आठ बजे ही उस कमरे से बाहर क्यों निकलेंगे? वहाँ वे क्या कर रहे हैं? ये सवाल तो उनके बाहर आते ही खुद मुझे भी उनसे पूछना है। तुम अजीब सी रहस्यमयी बात कर रही हो विभा, ऐसा क्या है? क्या वे हर रोज इस समय उसी कमरे में बंद होते हैं? नहीं। तो फिर? उस वक्त ठीक साढ़े चार बजे थे जब वो यहाँ आए। मुझसे बोले कि वे उस कमरे में जा रहे हैं, ठीक sadhe 3 ghante तक उस कमरे में रहेंगे। मैं चकरा गई, सोचने लगी कि sadhe 3 ghante तक वे अकेले उस कमरे में बंद होकर क्या करेंगे। यही सवाल मैंने उनसे पूछा भी, किंतु उन्होंने कुछ भी नहीं बताया। जब मैंने ज़्यादा जिद की तो उल्टे डांटने लगे। मैं चकित निगाहों से देखती रह गई, क्योंकि पहले कभी वे मुझ पर इस तरह से नहीं झुंझलाए थे। मैं अवाक सी खड़ी उनकी तरफ देखी ही जा रही थी कि मुझे कठोर शब्दों में ये हिदायत देकर कमरे में चले गए कि sadhe 3 ghante से पहले उन्हें किसी भी सूरत में डिस्टर्ब न किया जाए। मेरे चेहरे पर हैरानी के भाव उभर आए। मधु भी चकित सी विभा की तरफ देख रही थी। न रहा गया तो बोला, मगर ये बात क्या हुई विभा? मैं कुछ समझ नहीं पा रहा हूँ। समझ तो मैं खुद भी नहीं पा रही हूँ वेद। अचानक ही विभा के सुंदर मुखड़े पर मौजूद गंभीरता अपना आकार बढ़ाती चली गई। मेरी अटपटी बातें सुनकर जितने चकित तुम रह गए हो, उससे नहीं ज़्यादा हैरत में मैं खुद हूँ। जो कुछ मैंने देखा और सुना है उसे तो मेरी बुद्धि ही चकरा गई है।
तुमने क्या सुना है? हम लोग हम लोगों ने तुम दोनों को कोई उपहार देने का निश्चय किया था, अतः उपहार खरीदने के लिए हमें बाजार जाना था। उस वक्त करीब साढ़े तीन बजे थे जब मैं बाजार चलने के लिए तैयार होकर इस हॉल में आई। वो पहले से ही तैयार हुए यहाँ बैठे थे। कुछ देर तक हम यहीं बैठे विचार विमर्श करते रहे कि तुम्हें उपहार में क्या दे, किंतु कुछ निश्चय नहीं कर सके। तब अनूप ने कहा कि निर्णय हम बाजार में ही कर लेंगे। हम उठाकर हम उठकर दरवाजे की तरफ बढ़ ही रहे थे कि अचानक एक व्यक्ति ने हॉल में प्रविष्ट हुआ। हम ठिठक गए। तो तुम? उसे देखते ही अनूप के मुंह से निकला था। मैंने अचानक अनूप की तरफ देखा और देखते ही भौचक्की रह गई, क्योंकि अनूप का चेहरा हल्दी के समान पीला पड़ता चला गया था। वो एक पतला दुबला और करीब साढ़े छः फुट लंबा व्यक्ति था, जिस्म पर काला कोट और काली ही पतलून पहने हुए उस व्यक्ति के होठ मोटे, काले और <clears throat> भद्दे थे। आंखें किसी नशे के कारण सुर्ख और डरावनी सी। अनूप की तरफ देखता हुआ वो निरंतर जहरीले अंदाज में मुस्कुरा रहा था। तो तुम यहाँ क्यों आए हो? अनूप ने लगभग चीखते हुए पूछा। जवाब में उसकी मुस्कुराहट गहरी हो गई। भद्दा हाथ कोट की जेब में गया और जब वो बाहर आया तो उसमें एक संतरा दबा हुआ था। संतरे को देखते ही अनूप के चेहरे का रंग उड़ गया। उसने संतरा हवा में उछाला, लपका, फिर हवा में उछाला, लपका और बार-बार ऐसा ही करता हुआ अनूप की तरफ <clears throat> बढ़ने लगा। मैंने कभी उस व्यक्ति को कभी उस व्यक्ति को देख रही थी और कभी अनूप को। अनूप की दृष्टि संतरे पर टिकी थी और उसे भयवश कांपते देखकर मैं हैरान थी। प्लीज प्लीज ये संतरा जेब में रख लो, अनूप गिड़गिड़ा उठा। वो हंसा, बड़ी भयानक हंसी थी उसकी। अनूप के चेहरे को मैंने पसीने पसीने होते देखा। रो देने के से अंदाज में चीख पड़े, आखिर तुम चाहते क्या हो? यहाँ क्यों आए हो? आपको मेरे साथ चलना होगा, कहते हुए संतरा उसने जेब में रख लिया। कहाँ? जहां मैं कहूं। मगर इस वक्त तो मैं अपने पत्नी के साथ। खामोश। अनूप का वाक्य पूरा होने से पहले ही वो गुर्रा उठा। तुम्हें इसी वक्त मेरे साथ चलना होगा, वरना मैं इस संतरे को यहीं छीलना चालू कर दूंगा और फिर इसकी फांकें बिखर जाएंगी।
न, नहीं नहीं, अनूप पागलों की तरह चीख पड़ा, तो तुम ऐसा नहीं कर सकते, मैं तुम्हारे साथ चल रहा हूँ। वो विवाह तुम यहीं ठहरो, मैं अभी आता हूँ। लेकिन प्लीज विवाह, इस वक्त कोई सवाल मत करो, वापस आकर मैं तुम्हें सब कुछ बता दूंगा। फिलहाल मैं इसके साथ जा रहा हूँ। इतना कहने के बाद वे कुछ इतनी तेजी से हॉल का दरवाज़ा पार कर गए कि मुझे भी कुछ कहने का मौका ही न मिल सका। मैं हक्की बक्की सी खड़ी रह गई, जबकि वे और उनके साथ ही वो संतरे वाला आदमी भी जा चुका था। बहुत देर तक मैं कृतव्य विमूढ़ सी मुंह फाड़े खड़ी उस दरवाजे को देखती रही जिससे वे निकल कर गए थे। फिर धम से सोफे पर गिर पड़ी। तुम्हारे लिए प्रेजेंट लाने की बात मैं बिल्कुल भूल चुकी थी। सोफे पर पड़ी दो चार मिनट में ही उस आश्चर्यजनक घटना के बारे में सोच सोच कर हैरान थी जो अभी घटी थी और चिंतित हो रही। रह रह कर मेरी आंखों के सामने संतरे वाला आदमी, उसकी वो जहरीली मुस्कान, उसके शब्द, अनूप की घबराहट, उनकी गिड़गिड़ाहट चकराने लगा। करीब एक घंटे बाद यानी साढ़े चार बजे वे तेजी से और लंबे लंबे कदमों के साथ हॉल में पुनः प्रविष्ट हुए। मैं एक झटके से खड़ी हो गई। इस बार उनके साथ संतरे वाला आदमी नहीं था। मुझे देखते ही रहे। मैं दावे के साथ कह सकती हूँ कि वे किसी उलझन में उलझे हुए थे, बेहद परेशान। चाह कर भी मैं कुछ बोल न सकी, जबकि उन्होंने कहा, तो तुम विभा, तुम अभी तक यहीं हो? जी, जी। मेरे गले में जैसे कुछ फंस गया था। मधु और वेद के लिए कोई प्रेजेंट लेने नहीं गई? जी नहीं। क्यों? मैं तो कह गया था कि आप तो जानते हैं कि मैं कभी अकेली बाजार नहीं जाती हूँ। उफ, तुम समझती क्यों नहीं विभा? फिलहाल मुझे काम है, तुम जाकर कोई प्रेजेंट ले आओ। अब आपको क्या काम है? मैं उस कमरे में जा रहा हूँ। sadhe 3 ghante तक मुझे उसी कमरे में कोई ज़रूरी काम करना है। याद रहे, तुम या अन्य कोई भी मुझे बिल्कुल भी डिस्टर्ब ना करे जब तक कि ये sadhe 3 ghante गुजर ना जाए। म-, मगर ऐसा आपको क्या काम है? कमरे की तरफ बढ़ते हुए वे ठिठके और बोले, फिलहाल मैं कुछ नहीं बता सकता। यदि भी दिमाग ने साथ दिया तो sadhe 3 ghante बाद इस कमरे से निकलकर ही सब कुछ बताऊंगा।
मेरी तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है, पता नहीं आप कैसी बातें कर रहे हैं। वो संतरे वाला आदमी कौन था? आप संतरे वाले से इस कदर क्यों डरते हैं? इस वक्त मेरे पास तुम्हारे किसी सवाल का जवाब देने के लिए वक्त नहीं है। एक एक क्षण कीमती है, याद रखना विभा, sadhe 3 घंटे से पहले मुझे किसी भी हालत में डिस्टर्ब न किया जाए। उनकी इस चेतावनी के बाद मैंने कुछ कहने के लिए मुंह खोला ही था कि उस कमरे के अंदर पहुंचकर उन्होंने दरवाज़ा बंद कर लिया। चटकनी बंद होने की आवाज़ ने मेरे होश उड़ा दिए। तब से अब तक 3 घंटे से कुछ ज़्यादा समय हो चुका है और वे उसी कमरे में अब तक बंद है। विभा की उस छोटी सी कहानी ने हमें बुरी तरह हैरान कर दिया। भौचक्के से काफ़ी देर तक हम विभा के सुंदर मुखड़े को देखते रह गए। हम इतने ज़्यादा चकित थे कि चाहकर भी थोड़े देर तक कुछ बोल नहीं सके। विभा की कहानी के मुताबिक जो सवाल संतरे वाले आदमी के आने के बाद से उभरे थे, उनका जवाब सिर्फ अनूप ही दे सकता था और वो इस वक्त उस कमरे में बंद था sadhe 3 घंटे के लिए। आखिर इन sadhe 3 घंटे का रहस्य क्या था? इसका राज क्या था? मेरी नज़र अनायास ही वॉल क्लॉक की तरफ उठ गई। सात बजकर चालीस मिनट हो चुके थे। पर्दा उठने में सिर्फ 20 मिनट रह गए थे, मगर वे 20 मिनट हमें 20 युगों से लगने लगे। शायद मैंने तुम में एक अद्भुत गुण देखा था। किसी भी व्यक्ति को देखते ही जिसके पेशे, आर्थिक स्थिति और उसकी आदतों आदि के बारे में सही सही बातें बता देती थी। तो क्या तुमने अभी वो अद्भुत क्षमता है? वो अद्भुत क्षमता नहीं थी वेद। किसी भी व्यक्ति को ध्यान से देखकर उसके चाल ढाल, रंग रूप के बारे में सोचकर काफी कुछ बताया जा सकता है। क्या तुम आज भी ऐसा कर सकती हो विभा? हाँ। तो उस संतरे वाले आदमी के बारे में कुछ बताओ विभा। उसे तुमने देखा था, वो क्या था? उसकी आर्थिक स्थिति, पेशा, आदतें, क्या तुम बता सकती हो कि वो क्या काम करता था? उसके बारे में सोच कर तो मैं ज्यादा चिंतित हूं वेद। क्या मतलब? निश्चित रूप से वो कोई गुंडा था, बहुत ही निम्न स्तर का। वो किसी भी लूट में शामिल होने से लेकर कत्ल तक कर सकता था। ओह, मेरे मस्तिष्क पर चिंता की लकीरें उभर आई। मधु ने चिंतित स्वर में पूछा, म-, मगर तुम ये कैसे कह सकती हो विभा बहन?
उसके चेहरे पर मौजूद कठोरता कहती थी कि वो कत्ल कर सकता है। चाल बता रही थी कि वो गुंडा है। अनूप को धमकाते वक्त उसके होठों पर जो मुस्कान उभर रही थी वो सिर्फ और सिर्फ पेशेवर ब्लैकमेलर के होठों पर ही उभर सकती है। उसने कीमती काला सूट पहन रखा था जो उसके धनवान होने का सबूत था। ओह, मधु की आंखों में विभा के लिए प्रशंसा के भाव उभर आए। किसी को देख लेते ही उसके व्यक्तित्व की पूरी जन्मकुंडली निकाल देने वाली विभा के लिए प्रशंसा के भाव मधु की आंखों में साफ झलक रहा था। मगर असल में वो धनवान नहीं था। क्या मतलब? चौंक पड़ा मैं। बेशक वो कीमती सूट पहने हुए था, किंतु उसके बाएं हाथ में जो घड़ी थी वो बेहद सस्ती थी। इससे जाहिर होता है कि असल में उसकी आर्थिक स्थिति ठीक नहीं थी। केवल अच्छे कपड़े पहनकर वो ऐसा दर्शाने की चेष्टा कर रहा था। उसके हाथ पैर देखकर मैं जान गई थी कि वो कोई शारीरिक मेहनत का काम नहीं करता। दिमाग उसमें था नहीं, अतः दिमागी काम भी नहीं कर सकता। इसका मतलब ये है कि वो किसी भी तरह से मेहनत नहीं करता, हराम की कमाई खा रहा है। कमाल है विभा बहन, आप किसी भी व्यक्ति को देखकर इतना सब कुछ बता सकती है। मधु का स्वर हैरत में डूबा हुआ था। मैं ही नहीं मधु बहन, कोई भी किसी व्यक्ति को देखते ही इतना सब कुछ बल्कि इससे भी ज्यादा बता सकता है। जरूरत केवल किसी को भी देखकर उसके बारे में गहराई से सोचने की होती है। एक मजदूर यदि करोड़पति सेठ के कपड़े पहनकर तुम्हारे सामने आ खड़ा हो तो उसे देखकर तुम थोड़ा सा सोचते ही बता सकती हो कि वो सेठ नहीं है। उसी तरह एक सेठ मजदूर नहीं बन सकता। म-, मगर इंसान इस नजरिए से सोचता ही कहाँ है विवाह बहन, यही तो चूक जाता है। यदि सोचे तो सामने वाला खुली किताब के समान बन जाता है। जरूरत सिर्फ उसे पढ़ने वाली आंखों की होती है। जिन चीज़ों को हम साधारण या अर्थहीन समझकर छोड़ देते हैं, दरअसल वही चीज़ें किसी व्यक्ति के व्यक्तित्व को खुली किताब बना देती है। क्या तुम ये भी बता सकती हो विभा कि मिस्टर अनूप उसे देखकर आतंकित क्यों हो गए थे? जाहिर है कि वे उस व्यक्ति से पूर्व परिचित थे और संतरे वाला व्यक्ति उनके जीवन के किसी ऐसे भेद से वाकिफ है जिसे वे किसी अन्य को नहीं करना चाहते।
और उस भेद का संबंध किसी न किसी रूप में संतरे से है। हाँ, संतरे से किसी भेद का भला क्या संबंध हो सकता है, यही तो वे ही बता सकते हैं। कहने के साथ ही विभा की नजरें बंद कमरे की तरफ उठ गई। मैं वाल क्लॉक की तरफ देखने लगा। पौने आठ बजे थे। मुझे देखकर दुख सा हुआ कि अभी सिर्फ पाँच मिनट ही गुजरे हैं। हमारे बीच सन्नाटा छा गया। इतना जबरदस्त सन्नाटा था कि वाल क्लॉक की टिक टिक स्पष्ट सुनाई देने लगी। हम तीनों ही अपने अपने विचारों में गुम हो गए थे। सबके दिमाग में शायद सवाल एक जैसे ही थे। घड़ी की सुइया बहुत ही मंथर गति से रेंग रही थी। हमारे दिल तेजी से धड़कने लगे थे। घड़ी की रेंगती हुई सुइयों के साथ ही हमारे दिलो दिमाग पर हावी उत्तेजना और जिज्ञासा बढ़ने लगी। हम कभी वाल क्लॉक की तरफ देखते, कभी कमरे के बंद दरवाजे को। धड़कने और बेचैनी बढ़ती चली गई। समय सरक रहा था। अनूप को उस कमरे में बंद हुए sadhe 3 घंटे गुजरने वाले थे। किसी तरह वे तनावपूर्ण क्षण गुजरे जो sadhe 3 घंटे भी गुजर गए और वाल क्लॉक ने टनटनाना शुरू कर दिया। घंटा आठ बजे का संदेश दे रहा था। बड़ी उम्मीद भरी नजरों से हमने कमरे के बंद दरवाजे हुई थी कि बड़ी उम्मीद भरी नजरों से हमने उस बंद दरवाजे की तरफ अभी देखी ही थी कि तभी अचानक सारे मंदिर में फायर की एक जोरदार आवाज गूंज गई। फायर की आवाज उसी बंद कमरे के अंदर से उभरी थी जिसमें अनूप sadhe 3 घंटे के लिए गए हुए थे। अचानक इस फायर की आवाज ने हम सबको चकरा दिया। उछल पड़ने से अंदाज में हम तीनों एक झटके के साथ खड़े हो गए। एक भयानक आशंका ने हमें जड़ मूल तक हिला कर रख दिया। रोंगटे खड़े हो गए, धड़कने जैसे रुक गई। पहले विवाह, फिर मैं और मेरे बाद मधु उस कमरे के बंद दरवाजे पर झपट पड़े। मैं और मेरे बाद मधु उस कमरे के बंद दरवाजे पर तुरंत तेजी के साथ दौड़े। कमरे के अंदर खामोशी छा गई। मंदिर में कोहराम मच गया। पागल से होकर हम तीनों जुनूनी अवस्था में बंद दरवाजे को झंझोड़ने लगे। साथ ही अनूप का नाम ले लेकर चीखते भी चले जा रहे।
मगर हमारी किसी भी हरकत के जवाब में अंदर से हल्की सी आहट भी न उभरी। भागते हाँफते और बदहवास से मंदिर के ढेर सारे सेवक जमा हो गए थे। भयानक आशंका हमारे दिलों में अपना आकार बढ़ाती ही चली गई। मैं या मधु तो उस वक्त तक होश भी न संभाल पाए थे जब विभा ने चीख कर सेवकों को दरवाजा तोड़ डालने का हुक्म दिया। सेवक दरवाजे पर झपट पड़े। हम एक तरफ हट गए। धड़ाम धड़ाम की आवाज गूंजने लगी। सेवक प्राणपन से दरवाजा तोड़ने के काम में जुट गए थे। हम तीनों पसीने पसीने हो गए। एक जबरदस्त धमाके के साथ दरवाजा टूटकर कमरे में जा गिरा। वातावरण में एक साथ अनेक चीखें गूंज गई। हम तीनों भी टूटे हुए दरवाजे पर झपटे। कमरे में दाखिल होते ही विभा के हलक से चीख उबल पड़ी, न, नहीं! मेरे होश उड़ गए, टांगे कांपने लगी। मधु का चेहरा कागज की तरह सफेद पड़ गया। उसकी आंखों में भी मेरी तरह खौफ ही खौफ नजर आ रहा था। चीखती हुई विभा कमरे के फर्श पर गिर गई। फिर अपनी दोनों कलाइयां उसने फर्श पर दे मारी। उफ! खतरनाक कांच की चूड़ियां टूट गई। खनखना कर कांच की चूड़ियां टूट गई। कांच के नन्हे नन्हे टुकड़े चारों तरफ उछल कर बिखर गए। एक झटके से उसने अपनी सुहाग की बिंदिया पोंछ डाली। मेरा दिलो दिमाग हाहाकार कर उठा। विभा पछाड़ों के साथ दहाड़े मार मार कर रो रही थी। पागल सी हुई वो अपना सिर फर्श पर पटक रही थी। घबराकर मैंने मधु को इशारा किया। मधु विभा को संभालने के लिए आगे बढ़ी। मेरी दृष्टि मंदिर के सेवकों की तरफ लाश पर चिपक कर रह गई थी। अनूप की लाश पर। लाश एक मेज के पीछे कुर्सी पर थी। कुर्सी पर बैठे अनूप का सिर मेज पर था। दाएं हाथ में रिवॉल्वर, दाईं कनपट्टी पर गोली का सुराख और सुराख से गर्म गाढ़ा खून अभी तक बह रहा था। मेज की चमकदार सनमाइका भीगती जा रही थी। मेज पर ही एक खुला हुआ पेन और कागज पड़ा था। दाईं तरफ फोन रखा था, परंतु रिसीवर क्रेडिल पर नहीं था। मेज से नीचे हवा में झूल रहा था। सनमाइका पर बहते खून की बूंदें टप टप करके झूलते रिसीवर के माउथपीस में गिर रही थी। हॉल में रखे फोन पर से किसी ने पुलिस को सूचना दे दी।
सभी सेवक दहाड़े मार मार कर रो पड़े थे। सारे मंदिर में बड़ा ही करुणाजनक रुदन गूंज गया। मेरा दिल भी फूट फूट कर रोने के लिए मचल उठा। जबड़े भींच कर मैंने बहुत ही सख्ती से अपने रोने की इच्छा को दबाया, आगे बढ़ा। मधु विभा को संभालने में लगी थी। मैं अभी मेज के समीप पहुंचा ही था कि नहीं वेद, न, नहीं, उनकी लाश को छूना नहीं। अचानक ही विभा की गुर्राहटदार चीखे ने मुझे उछाल दिया। मैंने चौंक कर विभा की तरफ देखा और दंग रह गया। आंसुओं से भीगे उसके चेहरे पर कठोरता थी। उसका सारा श्रृंगार धुल चुका था। आश्चर्यजनक तरीके से जैसे वो रोना भूल गई थी। मधु आवश्यक रूप से उसे पकड़े खड़ी थी। मेरे साथ सभी हैरत अंगेज निगाहों से उसे देखते रह गए। विभा की आंखें अनूप की लाश पर स्थिर थी और उस लाश को देखते ही देखते मेरी विभा का चेहरा पत्थर की तरह सख्त, खुरदरा और कठोर होता चला गया। रोना भूलकर वो स्थिर से कदमों से मेज की तरफ बढ़ी। बहुत ध्यान से उसने मेज पर मौजूद चीजों को देखा। अंत में उसके साथ ही मेरी नज़र भी खुले पेन के समीप पड़े उसे कागज पर स्थिर हो गई, जिस पर एक अजीब सी आकृति बनी हुई थी। मैंने बड़े ही ध्यान से उस आकृति को देखा। कागज पर उस आकृति के ऊपर एक वाक्य लिखा था। वाक्य निम्न था: sadhe 3 घंटे की कोशिश के बावजूद, क्योंकि मैं इसका अर्थ नहीं समझ सका हूं, इसीलिए मैं आत्महत्या कर रहा हूं। मेरी मौत की जिम्मेदार सिर्फ ये आकृति है, अन्य कोई नहीं। वाक्य को पढ़कर मेरी बुद्धि चकरा गई। कदाचित विभा ने भी वो वाक्य पढ़ लिया था, तभी तो उसने झपटने के से अंदाज में उस कागज को उठा लिया। गौर से आकृति को देखा। आकृति निम्न थी। बड़ा ही अजीबो गरीब वो आकृति बनी थी, जैसे एक त्रिकोण हो और उसके बीच में एस बनाया गया हो और एस के साइड साइड में गोल गोल बूंदे थी और उस त्रिकोण के अंदर भी एक और त्रिकोण थी जिसमें तीन लाइनें खींची गई थी। एक लाइन में एल लिखा गया था और दूसरे में नंबर। कुल मिलाकर बड़ा ही अजीबो गरीब था ये चित्र।
आकृति को देखकर विभा की आंखें सिकुड़ती चली गई। संकुचित सी होने के बाद विभा की आंखें गोल हो गई। कदाचित वो इस आकृति का अर्थ निकालने की कोशिश कर रही थी। कोशिश मेरी भी यही थी, परंतु मैं कुछ भी न समझ सका। यदि वो वाक्य अनूप ने ही लिखा था तो बड़ी अजीब सी बात थी। sadhe 3 ghante से इस कमरे से बंद होकर क्या अनूप इसी आकृति का अर्थ निकालने में व्यस्त था? वो अर्थ नहीं निकाल सका, इसमें आत्महत्या करने की जरूरत कहाँ से आ पड़ी? बड़ी अजीब सी उलझन थी। वो आकृति थी ही इतनी इतनी विचित्र जिसे देखकर किसी की भी आंखें सिकुड़ती चली जाई। उस आकृति को देखकर विभा की आंखें भी सिकुड़ती चली गई। संकुचित सी होने के बाद विभा की आंखें गोल हो गई। कदाचित वो इस आकृति का अर्थ निकालने की कोशिश कर रही थी। कोशिश मेरी भी यही थी, परंतु मैं कुछ भी न समझ सका। यदि वो वाक्य अनूप ने ही लिखा था तो बड़ी अजीब सी बात थी। sadhe 3 ghante से इस कमरे में बंद होकर क्या अनूप ने इसी आकृति का अर्थ निकालने में व्यस्त था? वो अर्थ नहीं निकाल सका तो इसमें आत्महत्या करने की जरूरत कहाँ से आ पड़ी? बड़ी अजीब सी उलझन थी। अभी मैं समझ भी नहीं सका था कि विभा आकृति का अर्थ समझ पाई है या नहीं, कि मंदिर में भारी बूटों की आवाज गूंज उठी। चार पांच पुलिसकर्मियों के साथ इंस्पेक्टर त्रिवेदी कमरे में दाखिल हुआ। दरवाजे पर पहुंचते ही उसके चेहरे पर अजीब सी वेदना भरी कठोरता उभर आई। सिर से कैप उतार ली उसने और मेज की तरफ बढ़ा। पेट्रोल पर दौड़ने वाली आग के समान अनूप की मृत्यु का समाचार सारे जिंदलपुरम में फैल गया। जिसने सुना वही ठक से रह गया, हक्का बक्का और वाक सा। जिंदल परिवार से संबंधित फैक्ट्रियों, मिलों और दूसरे व्यापारिक संस्थानों का तो चक्का जाम हो ही गया, साथ ही जिंदलपुरम में मौजूद बाजार और ऑफिस तक बंद हो गए। सभी मंदिर की तरफ उमड़ पड़े। वैसा वातावरण था जैसा किसी भी राष्ट्र में किसी जनप्रिय नेता तो था, सबका प्यारा।
ऐसा वातावरण बन चुका था जैसा कि भी राष्ट्र के किसी जनप्रिय नेता के मरने के बाद हो जाता है, और वो सबका प्यारा नेता ही तो था। जिंदलपुरम का प्रिय, गरीबों का मददगार, दुखियों का साथी और एक आदर्श युवक के रूप में वो जिंदलपुरम के हर निवासी के दिल में वास करता था। वो समूचा छोटा सा औद्योगिक नगर शोक में डूब गया था। हर आंख में आंसू, हर चेहरे पर दर्द, दुख में डूबी भावविहीन भीड़ मंदिर में घुस जाना चाहती थी। भीड़ को काबू करने के लिए समीप के महानगर से अतिरिक्त पुलिस फोर्स जिंदलपुरम बुलवानी पड़ी थी। फोर्स मंदिर को घेरे भीड़ को नियंत्रित कर रही थी और अंदर आईजी पुलिस तक रेंज के अधिकारी आ चुके थे। पुलिस के फोटोग्राफर लाश और दुर्घटना वाले कमरे के विभिन्न कोनों से फोटो ले रहे थे। फिंगरप्रिंट्स वाले अपना काम कर रहे थे। पोस्टमार्टम विभाग के लोग भी वहां पहुंच चुके थे। विभा अनेक स्त्रियों से घिरी हॉल के एक कोने में बैठी सिसक रही थी। उसे सांत्वना देने वाले में ही मधु भी थी और मैं उसे काफी दूर हॉल के दूसरे कोने में गुमसुम सा खड़ा विभा को देख रहा था। अपनी विभा को, उसे जिसे कभी मैंने बेइंतहा प्यार किया था, आज भी करता हूं उसे, जिसके सुहागिन होने की मैंने कभी कल्पना की थी, और उसे उसकी जिंदगी में मैंने कदम रखते ही जिसे विधवा कर दिया था। विधवा, आह, मेरे अंदर से एक हुक सी उठी। दिमाग में ये विचार आते ही मैं कपकपा गया कि मेरी विवाह, मैंने उसकी जिंदगी में दोबारा कदम रखा। उफ, क्या मेरी विवाह के सुहाग को मेरी नज़र लगी है? कहीं ये सब इसलिए तो नहीं हुआ है कि मैंने भी उसकी मांग, उसकी बिंदिया और उसके मंगलसूत्र को अपने लिए देखे जाने की कल्पना की थी? क्या मेरी नज़र नहीं उसकी मांग से सिंदूर पोंछ कर राख उड़ा दी है? क्या मेरी ही नज़र उसकी बिंदिया, उसके मंगलसूत्र को डस गई है? जरूर मुझे विभा को अनूप के लिए श्रृंगार करते देखकर जलन हुई होगी। हॉल के उस कोने में खड़ा मैं ऐसे ही ढेर सारे मूर्खतापूर्ण विचारों की मौजूदगी में खुद को अपराधी सा महसूस कर रहा था। न चाहते हुए भी मेरे दिल में ऐसे सैकड़ों विचार उठ रहे थे अचानक ही आईजी साहब मेरे पास आए। मेरा परिचय, जिंदलपुरम में आने का उद्देश्य आदि पूछा। बिना कुछ छुपाए मैं सब कुछ बताता चला गया। सुनने के बाद उनके चेहरे पर हैरत के असीमित भाव भर आए। फिर जेब से वही कागज निकालकर मुझे दिखाते हुए बोला, ये कागज हमें लाश के पास से मिला है। मैं जानता हूँ। क्या इस पर लिखा वाक्य मिस्टर अनूप ने ही लिखा था? जी, जी मैं विश्वासपूर्वक नहीं कह सकता। क्यों? उन्होंने मुझे काफी कड़ी दृष्टि से घूरा। मैंने पहले कहीं मिस्टर अनूप की राइटिंग कभी नहीं देखी है। ओह, कहकर वे चुप हो गए। फिर जाने क्या सोचकर उन्होंने मधु को स्त्रियों के बीच से बुलाया, उसके बयान लिए। सवाल लगभग वही थे जो मुझसे किए गए थे, जवाब ठीक वही थे जो मैंने दिए थे। उसके बाद उन्होंने विभा के बयान लेने की इच्छा जाहिर की। बहुत से लोगों की यही राय थी कि उस वक्त वो बयान देने की स्थिति में नहीं, परंतु विभा स्वयं ही बयान देने के लिए उठ खड़ी हुई। विभा और आईजी साहब एक कमरे में चले गए। कमरा बंद कर लिया गया। मैं उस वक्त नहीं जान सकता था कि कमरे के अंदर क्या बातें हुई, परंतु बाद में विभा से जो कुछ पता लगा वही यहाँ लिख रहा हूँ। विभा से भी आईजी साहब को लगभग वही कहानी सुनने को मिली जो हमसे सुन चुके थे। तब उन्होंने पूछा, क्या तुम्हें अपने यहाँ जो आने वाले मेहमान हैं उन पर कोई शक है? नहीं, विभा ने दृढ़ता के साथ कहा था, उनका इस संबंध से कोई संबंध नहीं है। ओह, खैर, क्या इस कागज पर ये वाक्य आपके पति ने ही लिखा है? जी हाँ, लेकिन लेकिन आईजी ने पूछा, आप ऐसा किस आधार पर कह रही है? मैं उनके साथ से लगाए गए दशमलव को भी एक नज़र में देखकर पहचान सकती हूँ और उसी आधार पर कह सकती हूँ कि ये आकृति उन्होंने नहीं बनाई, वाक्य निसंदेह उन्होंने लिखा है। इसमें भी शक नहीं कि जिस पेन से वाक्य लिखा गया है आकृति भी उसी पेन से बनाई गई है और वो पेन वही था जो मेज पर से आपको मिला होगा। क्या वो पेन मिस्टर अनूप का ही था? जी हाँ। इसका मतलब ये है कि किसी अन्य ने मिस्टर अनूप से पेन लेकर कागज पर ये आकृति बनाई, ऐसा ही लगता है। क्या आप बता सकती हैं कि उन्होंने आत्महत्या क्यों की? निश्चय ही इस आकृति का अर्थ न समझ में आने की वजह से उन्होंने आत्महत्या की है।
हम समझे नहीं। आत्महत्या उन्होंने की नहीं है, बल्कि उनसे कराई गई है और इसी वजह से मैं इसे आत्महत्या का नहीं बल्कि हत्या का मामला समझती हूँ। मेरे पति की हत्या की गई है। हत्या? जी हाँ। विभा का चेहरा कठोर होता चला गया। दांत भींचकर वो भभकते से स्वर में गुर्राती चली गई। किसी को आत्महत्या के लिए विवश करना हत्या करना ही होता है, बल्कि आप ये भी कह सकते हैं कि किसी की हत्या करने का ये एक नया तरीका है। आपकी बात ने तो मुझे हैरत में डाल दिया है। जाहिर है कि मुजरिम ने उनसे इस आकृति का अर्थ पूछा। अर्थ निकालने के लिए sadhe 3 घंटे का समय दिया और sadhe 3 घंटे में इसका अर्थ न बताने की सूरत में मुजरिम ने उन्हें संतरे से संबंधित भेद खोलने की धमकी दी। शायद वो भेद इतना गहरा था कि उन्होंने उसके खुलने से पहले ही मर जाना बेहतर समझा। क-, कमाल है, क्या आप शादी से पहले कहीं डिटेक्टिव रह चुकी है? जी नहीं, सिर्फ एलएलबी पास की है। मुजरिमों की हिस्ट्री और उलझे हुए मर्डर केसों से संबंधित फाइलें पढ़ने का शौक रहा है। एलएलबी के सेकेंड ईयर में मेरे एक साथी छात्र का मर्डर हो गया था। थोड़ी सी तहकीकात उस केस में की थी और अब कहते हुए विभा का चेहरा सख्त हो गया। कसम खाई है कि उनके हत्यारे को मैं खुद तलाश करके अपने हाथों से बदला लूंगी। आईजी को लगा कि विभा भावुक होने जा रही है, इसलिए शीघ्रता से बोले, क्या आप दोबारा सामने आने पर संतरे वाले आदमी को पहचान सकती है? करोड़ों की भीड़ में भी पहचान सकती हूँ। विभा का भभकता हुआ स्वर। अच्छा, आप एक बात बताइए, बड़ा ही अजीब सा सवाल पूछ रहा हूँ। आईजी साहब ने पूछा, मुजरिम आपके पति से ही इस आकृति का अर्थ क्यों पूछना चाहता था, किसी अन्य से क्यों नहीं? इस सवाल का जवाब सामने आते ही मुजरिम बेनकाब हो जाएगा। इसी से सवाल दूसरा सवाल ये है कि मुजरिम ने ये पहेली हल करने के लिए sadhe 3 घंटे का समय ही क्यों दिया, इससे कम या ज़्यादा क्यों नहीं? अभी मैं कुछ नहीं कह सकती। अब एक अंतिम सवाल, आईजी ने पूछा, आप ये कागज देख चुकी है, इस वक्त भी देख रही है, क्या आप इस पर बनी पहेली को हल कर सकती है? फिलहाल नहीं कर पाई हूँ। हाँ, आपसे रिक्वेस्ट है कि इसकी एक फोटो स्टेट कॉपी कराकर मेरे पास भिजवा दीजिएगा।
आईजी साहब विभा को देखते रह गए। विभा बोली, आप ये सोचकर हैरान है ना कि एक ऐसी पत्नी जिसके पति की मृत्यु कुछ देर पहले हुई है, लाश अभी तक उसी कमरे में पड़ी है, आपको बयान देने के लिए तैयार कैसे हो गई कि बल्कि बयान से आगे भी बातें कैसे कर रही है? जवाब एक ही है आईजी अंकल, ये इतनी सब बातें करने की ताकत उन्होंने ही दी है। उस कमरे में पड़ी उनकी लाश ने, उसी ने चीख चीख कर मुझसे कहा है कि विभा, तुझे साधारण पत्नी की तरह सिर्फ रो बिलख कर या हत्यारे को गालियां देकर ही संतोष नहीं कर लेना है, तुझे हत्यारे को तलाश करना है, उसे सजा देनी है, उससे बदला लेना है, मेरी मौत का बदला लेना है। बस उनकी लाश की उसी चीख ने मुझे ताकत दी है आईजी साहब, कि जिसमें झुरझुरी सी दौड़ गई, चाह कर भी वे अपने मुंह से कोई शब्द न निकाल सके, विभा की आंखों से आंखें तक न मिला सके थे वे। और विभा के चेहरे पर एक दृढ़ संकल्प था। पूरे आत्मविश्वास के साथ चेहरे पर कठोरता के भाव लिए वो एक कह रही थी कि मैं आपसे वादा करती हूँ आईजी साहब, इस केस को मैं खुद सॉल्व कर कर दिखाऊंगी। अपने पति के हत्यारे को सात समंदर पार से भी खींच कर लाऊंगी और उसे सबके सामने बेनकाब करूंगी। अपने पति की इस हत्या का बदला मैं स्वयं लूंगी, मैं स्वयं, चाहे इसके लिए मुझे जो कुछ भी करना पड़े। लेकिन अब मेरी जिंदगी की एक मकसद होगा उस कातिल तक पहुंचना जितने इतनी बारीकी से और इतनी चालाकी से मेरी पति की हत्या की है। आईजी साहब की जिस्म झुरझुरी दौड़ गई और चाहकर भी अपने मुंह से कोई शब्द न निकाल सके और विभा की तरह बस एक टक से देखते रह गए। एक चित्र की पहेली, या फिर यूं कह लीजिए कि एक आकृति, और समय sadhe 3 घंटे का। इसी sadhe 3 घंटे में इस चित्र वाला पहेली का अर्थ सुलझाना है। जो सुलझा गया सो बच गया, और जो इस पहेली को नहीं सुलझा पाया, इस आकृति का अर्थ को नहीं समझ पाया, उसकी मौत निश्चित। तो क्या है इस sadhe 3 घंटे का रहस्य और क्या है इस आकृति का अर्थ? आप लोग सुनिएगा इसी नॉवेल की अगली कड़ी में।
आदरणीय श्रोता, तो ये थी हमारी आज की उपन्यास की पहली एवं इसकी premiere episode story with Arun पर अभी आप लोग सुन रहे थे रहस्य और रोमांच से भरपूर एक बहुत ही सस्पेंस थ्रिलर और मर्डर मिस्ट्री उपन्यास हत्याकांड। उपन्यास की ये पहली एपिसोड आप लोगों को कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आपको बता दूं कि दिमाग की नसों को झंझोड़ कर रख देने वाली एक बहुत ही विचित्र और रहस्यमयी उपन्यास है हत्याकांड। उपन्यास जितना थ्रिल है उतना ही ज़्यादा मिस्टीरियस भी। उपन्यास की आगे की कथानक आप लोग सुन सकेंगे इसी के दूसरे एपिसोड में, तो ज़रूर सुनिएगा हत्याकांड, इसी नॉवेल की दूसरी कड़ी, जिसे लेकर आऊँगा मैं Arun Giri इसके अगले सेगमेंट में। लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि उपन्यास की कथानक और हमारी प्रस्तुति आप लोगों को कैसी लगी। तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। आज के एपिसोड से अब दीजिए अपने प्रिय आरजे Arun Giri को भी इजाज़त। नमस्कार।